नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर और ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब जो स्टॉक ट्रेंड कर रहा है या फोकस में आया है वो है moil का, यानी कि मैंगनीज ओर इंडिया लिमिटेड। ये एक सरकारी कंपनी है, पीएसयू कंपनी है और इस शेयर में आज हमने 9% तक का अपमूव बनते हुए देखा है। जी हाँ, इंट्राडे में शेयर 9% के आसपास उछल गया था और आज का जो इंट्राडे हाई शेयर ने छुआ है वो है पाँच सौ चौंतीस रुपये पचानवे पैसे का। ये इसका रिकॉर्ड हाई लेवल तो नहीं, लेकिन हाँ इंट्राडे हाई जरूर इसने छुआ है और करीब चार महीने में आप देखें शेयर दो गुना हो चुका है, क्योंकि फरवरी के लास्ट में यानी कि 29 फरवरी को इस शेयर ने जो लो लेवल टच किया था वहां से दो गुना से ज़्यादा हो चुका है। दो सौ साठ रुपये के आसपास का इसने लो बनाया था और वहां से ये शेयर 100% से ज़्यादा चल चुका है और एक साल में अगर आप देखें तो शेयर तीन गुना से ज़्यादा हो चुका है। करीब करीब 220% के आसपास का रिटर्न आप देखेंगे तो पिछले एक साल में शेयर ने डिलीवर करके दिया है। क्या वजह है, इतनी बड़ी तेज़ी क्यों बनी है, हाल फिलहाल क्या कुछ अपडेट्स आए हैं इस कंपनी की तरफ से, वो जानने की कोशिश करते हैं, फिर जानेंगे कि शेयर में आपको करना क्या है। इस शेयर में अगर आप देखें जो तेज़ी बनी है उसके पीछे अगर आप देखेंगे तो रिसेंट जो डेवलपमेंट है वो यही है कि कल शाम को इस कंपनी ने Q one F Y twenty five यानी कि जो जून तिमाही जो निकली है उसके बिजनेस अपडेट्स जारी किए हैं जो कि बेहद शानदार रहे हैं। Q one F Y twenty five में इस कंपनी की बिक्री और उत्पादन दोनों रिकॉर्ड स्तर पर देखने को मिले हैं। जो कंपनी ने अपडेट्स जारी किए हैं उसके हिसाब से उसमें अगर आप इस, इस कंपनी की बिक्री देखेंगे तो उसमें करीब करीब साढ़े चौदह परसेंट के आसपास की बढ़त देखने को मिली है। कितनी बिक्री रही है वो लेवल तो नहीं कंपनी ने सामने रखा है या साझा नहीं किया है, लेकिन रिकॉर्ड स्तर पर कंपनी की बिक्री रही है ऐसा जरूर बिजनेस अपडेट्स में बताया गया है, जिसमें साढ़े चौदह परसेंट की साल दर साल बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसी तरह उत्पादन आप देखें करीब पौने आठ परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी हुई और पौने पाँच लाख टन के आसपास का जो उत्पादन है वो कंपनी ने रिपोर्ट किया है, जो कि रिकॉर्ड स्तर है। जब से कंपनी की शुरुआत हुई है तब से लेकर अब तक रिकॉर्ड लेवल पर कंपनी की बिक्री और उत्पादन दोनों के जो आंकड़े हैं वो कंपनी ने शेयर किए, जिसके बाद हमने देखा आज 9% के आसपास की जो तेजी है वो इनफैक्ट बनती हुई देखी है। तो ना केवल अच्छे नंबर्स अपडेट किए हैं बल्कि इस बिजनेस अपडेट्स में कंपनी ने यह भी कहा है कि जो एक्सप्लोरेशन को लेकर एक्टिविटीज़ हैं, यानी कि लगातार ये जो आ, खोज करते रहते हैं माइंस में अपनी, उसमें भी जो एक्टिविटी है वो बढ़ती हुई दिखी है। क्यू वन का जो नंबर है, जो बीती तिमाही का नंबर उन्होंने जारी किया है, उसके मुताबिक तीस हज़ार अट्ठाईस मीटर की जो कोर ड्रिलिंग एक्टिविटीज़ हैं वो इस कंपनी की ओर से की गई हैं। और इस एक्टिविटी में भी देखा जाए तो पिछले साल के मुकाबले ये जो तिमाही का नंबर आया है वो उनचास फीसदी ज़्यादा है। तो लगातार कंपनी प्रयास बढ़ा रही है अपने ज़्यादा माइंस को ड्रिल करने के, और उसी का इंपैक्ट हम देख रहे हैं कि इस कंपनी के जो बिक्री और उत्पादन के आंकड़े हैं उसमें देखने को मिल भी रहा है और ये मोमेंटम आगे भी जारी रह सकता है, ऐसा कंपनी के जो सीएमडी हैं अजीत कुमार, उनकी ओर से बयान निकल के सामने आया। तो लगातार बिक्री बढ़ रही है, मुनाफे में भी जो नंबर्स हैं वो काफ़ी स्ट्रांग देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट चौथी तिमाही का नंबर आप देखिए, मुनाफा जो था चौवन करोड़ रुपए था पिछले साल की इसी तिमाही में, वो बढ़कर इक्यानवे दशमलव एक करोड़ रुपए पहुंचता हुआ दिखा, जो कि अड़सठ परसेंट से ज़्यादा की बढ़ोतरी है। तो जिस तरह से कंपनी लगातार बिजनेस अपडेट जारी कर रही है और अपने जो एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ है उसमें बढ़ावा कर रही है, अपने माइंस को एक्सपैंड करने की कोशिश कर रही है, उससे कहीं ना कहीं भरोसा बढ़ता हुआ लग रहा है बाजार का और नंबर्स में रिफ्लेक्ट हो रहा है। इस वजह से हम देख रहे हैं शेयर में भी उसका जो रिफ्लेक्शन है वो साफ तौर पे नजर आता हुआ दिख भी रहा है। कंपनी ने अपना जो कारोबार है उसको और ज़्यादा एक्सपैंड करने के लिए और उसको विस्तार करने के लिए ये भी बताया है कि आगे किस तरह से एक्टिविटीज़ बढ़ती हुई दिखेंगी। पहले जरा ये समझ लेते हैं कि इस कंपनी का कारोबार क्या है। देखिए, नागपुर की कंपनी है, मिनी रत्न सरकारी कंपनी है। उन्नीस सौ बासठ से ये कंपनी कारोबार कर रही है मैंगनीज ओर इंडिया लिमिटेड के नाम से और मैंगनीज ओर की ये उत्पादन करने वाली देश की सबसे बड़ी कंपनी है, यानी कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जहां तक मैंगनीज ओर की बात है। एफ वाई इलेवन में इस कंपनी का नाम बदलकर moil किया गया था और उसके बाद से आप देखिए लगातार कंपनी में ग्रोथ ही देखने को मिल रही है। इस कंपनी के पास मैंगनीज ओर का छियालीस परसेंट मार्केट शेयर है और कुल देश में जितना मैंगनीज का रिजर्व है उसका बीस परसेंट के आसपास ये कंपनी ही होल्ड करती है, क्योंकि कुल देश में अगर आप देखेंगे तो करीब करीब पचास करोड़ टन के आसपास का कुल रिजर्व है मैंगनीज ओर का, उसमें से दस करोड़ टन से ज़्यादा का रिजर्व तो ये कंपनी ही होल्ड करती है। तो आप समझ सकते हैं किस तरह की डोमिनेंट पोजीशनिंग है जहां तक मैंगनीज ओर की बात है। और जुलाई के लिए मैंगनीज ओर की जो कीमतें हैं उसमें इस कंपनी ने दो परसेंट की बढ़ोतरी भी करी थी। चवालीस फीसदी मैंगनीज कंटेंट जो होता है वो और उससे ज़्यादा वाला जो कंटेंट है उसकी कीमतें बढ़ाई गई थी। हालांकि चवालीस फीसदी से कम कंटेंट वाला जो मैंगनीज ओर होता है उसकी कीमतों में दो परसेंट की कटौती भी, आठ परसेंट की जो कटौती है वो भी यहाँ पे कंपनी की ओर से की गई थी। लेकिन उत्पादन लगातार बढ़ रहा है और कंपनी अपने एक्सप्लोरेशन को बढ़ा रही है और लगातार जिस तरह से डिमांड बढ़ रही है उसको मीट करने के लिए और विस्तार करने के लिए कंपनी एक्सपैंड भी कर रही है, निवेश भी बढ़ा रही है। इनफैक्ट आप देखें इस कंपनी ने ना केवल घरेलू स्तर पर बल्कि इंटरनेशनल भी अगर आप देखें तो अपना जो निवेश है उसे बढ़ाने की यहाँ पे घोषणा की है, क्योंकि डिमांड लगातार इस कंपनी में बढ़ती हुई नजर आ रही है। बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए इस कंपनी ने न केवल घरेलू स्तर पर बल्कि विदेश में भी अपना जो निवेश है उसे बढ़ाया है और मौजूदा माइंस के आसपास का जो एरिया है उसको भी ये कंपनी एक्वायर करने की कोशिश करे ताकि जो डेवलपमेंट है माइंस का या फिर जो एक्सप्लोरेशन होता है उस एरिया को एक्सपैंड किया जा सके ताकि जो उत्पादन है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिले। तो इसी चीज़ को बाजार पसंद कर रहा है कि जिस तरह से कंपनी लगातार एक्सपैंड कर रही है, एफर्ट्स बढ़ा रही है, निवेश बढ़ता हुआ दिख रहा है, उससे प्रोडक्शन और बिक्री रिकॉर्ड लेवल्स पर आए हैं, उस वजह से शेयर में दमदार एक्शन बनता हुआ दिखा है। अब करना क्या है, ये सबसे अहम सवाल है कि इतनी बड़ी तेजी होने के बाद क्या अब भी शेयर में खरीदारी करने के मौके हैं। तो चार्ट एंड ट्रेड के विकास बागरिया जी से हमने बातचीत करी, उनका ये कहना है कि इस शेयर में जो तेजी का रुझान है वो आगे भी जारी रह सकता है। उम्मीद ऐसी है कि तीन से चार महीने में ये शेयर 600 का लेवल भी पार कर सकता है, 636 और उसके बाद 680 तक के जो लेवल्स हैं, जो टारगेट्स हैं, वो तीन से चार महीने में इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो क्या फिर अभी खरीद लेना चाहिए अगर छह सौ रुपये के ऊपर जाता हुआ दिख रहा है? तो उनका कहना था कि थोड़ा अभी और थोड़ा 480 और 490 ये रेंज है, इस रेंज में आप स्टैगर्ड वे में यानी कि टुकड़ों में इसमें खरीदारी करके चल सकते हैं।
चार सौ उनसठ रुपये ये एक मजबूत सपोर्ट है इस कंपनी के लिए, इस शेयर के लिए। उसी सपोर्ट लेवल को आपको स्टॉप लॉस लगाकर इसमें ट्रेड करना चाहिए। तो तीन से चार महीने का आपका नजरिया है तो तेज़ी जारी रह सकती है। उस तेज़ी में 636 से 680 तक के जो लेवल्स हैं वो स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। चार सौ उनसठ रुपये ये आपको स्टॉप लॉस के तौर पे मेंटेन करना है। थोड़ा अभी ले लीजिए, थोड़ा 480 से 490 की रेंज है जो कि अच्छा लेवल है, वहाँ पे आप चाहें तो एक्युमुलेट करके चल सकते हैं। तो moil के शेयर के लिए आज के लिए इतना ही। ऐसे ही कुछ और स्टॉक्स आपके लिए लगातार Money9 पर हम कवर कर रहे हैं। तब तक के लिए नमस्कार।